Hey guys, welcome back. आज की ये वीडियो एक इंटरेक्टिव एक्सरसाइज वीडियो आप सभी के लिए। इसमें मैं आपको क्वेश्चन दूंगा और आपके पास पाँच सेकंड रहेगा उस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए, और ये ज़्यादा बड़े-बड़े क्वेश्चन नहीं होंगे। तो मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ नेम, और नेम में मैं असाइन करता हूँ Harsh Jain, ओके। और अगर मैं यहाँ पे प्रिंट किया और प्रिंट में मैं लिखा नेम और नेम के बाद मैं यहाँ पे लिखा वन टू फोर, तो आपके पास क्या आउटपुट आएगी? तो I hope आपने इसे ट्राई किया होगा। अगर मैं इसे सेव करके रन करूं तो ये देखिए हमारे पास आ रही है A R S. A R S क्यों आ रही है? क्योंकि हमारा फर्स्ट इंडेक्स जो होता है वो इंक्लूडिंग होता है और लास्ट इंडेक्स जो होता है वो एक्सक्लूडिंग होता है। तो हमारे ये फर्स्ट इंडेक्स इंक्लूडिंग है और उसके बाद ए आर एस प्रिंट हो रहा है। इसके बाद हमारा इंडेक्सिंग फोर में आ जा रहा है, इसलिए हमारा एच प्रिंट नहीं हो रहा है। अब आप बताइए कि अगर आपके पास कुछ ऐसा सिंटेक्स लिखा हुआ है तो आपके पास क्या आउटपुट आएगी? तो I hope आपने इसे ट्राई किया होगा। हमारे पास इस केस में क्या इनपुट है? हमारे पास जीरो इंडेक्स से स्टार्ट होगा और कब तक चलेगा? तब तक चलेगा जब तक इसका इंडेक्स माइनस वन नहीं आ जाता। तो हमारा माइनस वन वाला प्रिंट नहीं होगा और माइनस वन मतलब सबसे लास्ट वाला प्रिंट नहीं होगा, बाकी स्टार्टिंग से लेके आई तक पूरा प्रिंट होगा। अगर मैं सेव करके रन करूँ इसे तो ये देखिए H A R S H space J A I, हमारे पास एन प्रिंट नहीं हुआ है, बाकी सब प्रिंट हुआ है। अब अगर आपके पास कुछ ऐसा इंडेक्स है तो बताइए आपके पास क्या आउटपुट आएगी। तो ये भी काफी इजी क्वेश्चन था। आपके पास यहाँ पे थर्ड इंडेक्स से स्टार्ट हो रही है, मतलब जीरो वन और टू, और यहाँ एस से स्टार्ट हो रही है और माइनस वन तक जा रही है। माइनस वन तक जा रही है, इसका मतलब क्या हुआ? माइनस वन इंक्लूड नहीं रहेगा, बस माइनस वन तक जाएगी। तो हमारा ये S H space J A I print होगा और मैं सेव करके रन करूँ इसे तो यहाँ S H J A I print हो चुका है। तो ये तो था काफी इजी क्वेश्चन। अब हम बात करते हैं कि असलियत में स्ट्रिंग स्लाइसिंग कैसे यूज होता है। तो इसे मैं अभी कमेंट आउट करता हूँ। और अगर मान के चलिए आपको यूजर से एक इनपुट लेना है और यू एस आर नाम का एक वेरिएबल बनाता हूँ और इसमें इनपुट फंक्शन को कॉल करता हूँ मैं, और इनपुट में मैं डालता हूँ इंटर नेम, ओके। और मैं अगर यहाँ पे कुछ ऐसा बनाऊँ तो क्या मैं इनपुट फंक्शन के साथ साथ ही स्ट्रिंग स्लाइसिंग कर सकता हूँ? आपके पास पाँच सेकंड है, सोच के बताइए। तो I hope आपने इसे सोचा होगा। तो जी हाँ, हम ये कर सकते हैं और असलियत में स्ट्रिंग स्लाइसिंग यहीं पे यूज होता है। अब अगर हम यहाँ पे लिखें वन से लेके फाइव, तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं?
तो आई होप आपने इसे सोचा होगा। अगर मैं इसे सेव करके रन करूं तो यहाँ पे हमारा प्रोग्राम पूछ रहा है इंटर नेम, तो अगर मैं यहाँ डालूं Harsh Jain, ओके, तो हमारी यूजर वेरिएबल में क्या स्टोर होगा? यहाँ देखिए हमारे पास अभी आउटपुट नहीं किया है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करवाऊं यू एस आर को और अब मैं सेव करके रन करूं, मैं यहाँ Harsh Jain पूरा स्टोर करवा रहा हूँ और यहाँ देखिए हमारे पास यूजर में सिर्फ और सिर्फ ए आर एस एच प्रिंट हो रहा है। ये ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हम यहाँ पे स्ट्रिंग स्लाइसिंग यूज किए हैं और ये उतना ही कैरेक्टर यूजर में डालेगा जो कि ये स्लाइस में आएंगे। ओके, तो आई होप आपको इतना समझ में आ चुका होगा। अब आपके लिए लास्ट क्वेश्चन है, अगर आपके पास कुछ ऐसा है और यहाँ पे मैं माइनस वन लिखता हूँ तो आपके पास इस यूजर नाम के वेरिएबल में क्या स्टोर होगी? तो आई होप आपने इसे ट्राई किया होगा। अगर मैं इसे सेव करके रन करूं और मैं नेम में डालता हूं Harsh Jain, ओके, तो हमारे पास क्या प्रिंट होगी? हमारे ये नाम का ये रिवर्स ऑर्डर में हमारा जो नाम होगा वो प्रिंट हो जाएगा। अगर मैं रन करूं तो ये देखिए हमारा Harsh Jain का रिवर्स ऑर्डर में स्ट्रिंग प्रिंट हो चुकी है। तो हम किसी भी स्ट्रिंग को Python में इतनी इजी वे में रिवर्स कर सकते हैं, पर आपको यही सेम काम करने के लिए बाकी सारे लैंग्वेज में लूप्स वगैरह को भी यूज करना पड़ेगा, जो कि कम से कम चार पांच लाइन का तो कोड होगा ही। तो आप Python में इसे इतने इजी वे में कर सकते हैं। तो ये था आपका interactive exercise. आई होप आप इसे एंजॉय किए होंगे। Thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.